My self Sarvesh Vardhan और आज की क्लास में हमने property of conductor पर बेस्ड problem लिया है जो आपको मेन स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आज की क्लास में हम देखेंगे कि electric field lines charge के साथ कैसे रिलेटेड है। हम इस क्वेश्चन के माध्यम से electric field lines को charge के साथ कैसे कोरिलेट किया जा सकता है इसे देखेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, ठीक है, दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है और ये दोनों कंडक्टिंग प्लेट आपस में कंडक्टिंग वायर से कनेक्टेड है और इसे अर्थ कर दिया गया है। अर्थ का मतलब इसकी पोटेंशियल ज़ीरो है, कहने का मतलब ये सारा पॉइंट सेम पोटेंशियल पे हो गया, का मतलब जी दोनों दोनों प्लेट का पोटेंशियल की वैल्यू ज़ीरो है। इस प्लेट के मिडिल से अल्फ़ा डिस्टेंस राइट साइड में एक charge रखा गया है कैपिटल क्यू। तो क्वेश्चन राइज किया जा रहा है कि इस दोनों प्लेट पे इंड्यूस charge की वैल्यू कितना होगा। मतलब इस दोनों प्लेट पे इंड्यूस charge की वैल्यू फाइंड करना है in terms of Q, alpha and D. ठीक है, तो हम सबसे पहले electric field पैटर्न हम देख लेते हैं कि electric field पैटर्न कैसा होगा इस रीजन में। तो आप देख सकते हैं कि सिमेट्री का यूज कर सकते हैं ऐसा कि मान लेते हैं कि अगर दोनों प्लेट के मिडिल में होता ये charge तो क्या होता कि जितने भी लाइंस यहाँ इस charge से ओरिजिनेट होता उसका 50% लाइंस इस पे टर्मिनेट होता और 50% लाइंस इस पे टर्मिनेट होता। ठीक है, लेकिन ये मिडिल पोजीशन पे नहीं दिया हुआ है, दिया हुआ है यहाँ से राइट पोजीशन। तो चूंकि ये charge इस प्लेट के नज़दीक है, ठीक है, तो यहाँ से अधिक लाइंस इस पे टर्मिनेट होगा और कम लाइन इस सरफेस पे टर्मिनेट होगा। ये चूँकि यहाँ से लाइंस ओरिजिनेट हो रहा है और इस पे टर्मिनेट हो रहा है तो इस पे ये निगेटिव charge होगा। मान लेते हैं इस पे टोटल अमाउंट ऑफ charge की वैल्यू माइनस क्यू टू है कि इस सरफेस पे टोटल इंड्यूस charge की वैल्यू ये माइनस क्यू वन है। ठीक है, तो हम ऐसा समझ सकते हैं कि इस क्यू charge को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, Q one plus Q two. तो इस क्यू टू charge से जितने लाइंस निकलता होगा वो सब का सब इस प्लेट पे टर्मिनेट होता हुआ मान सकते हैं, और ठीक उसी तरह से ये क्यू वन charge से जितना लाइंस निकलता होगा वो सब का सब इस सरफेस पे टर्मिनेट हुआ मान सकते हैं। ठीक है, electric field पैटर्न साफ दिख रहा है कि नॉन यूनिफॉर्म है, और electric field पैटर्न कैसे वेरी कर रहा है इस रीजन में वो हम यहाँ से देख नहीं सकते हैं, पता नहीं लगा सकते हैं। बिना electric field पैटर्न जाने हुए हम ये क्यू वन और क्यू टू की वैल्यू फाइंड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो हम एक नया केस कंसीडर कर रहे हैं।
इस Q1 पोजीशन पे, इस पोजीशन पे हम एक इमेजिनरी कंडक्टिंग सरफेस कंसीडर कर रहे हैं और ये जो Q2 charge था उस Q2 charge को इस कंडक्टिंग सरफेस के राइट साइड में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं, ठीक है। और ये Q1 charge को इस कंडक्टिंग सरफेस के लेफ्ट साइड में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं, ठीक है। चूँकि इस सरफेस पे charge यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसलिए electric field lines जो यहाँ से ओरिजिनेट होता होगा वो सब स्ट्रेट लाइन में ओरिजिनेट होता होगा और इस सरफेस पे टर्मिनेट होता होगा। कहने का मतलब है इस रीजन में electric field uniform यूनिफॉर्मली होगा और मान लेते हैं कि electric field strength की वैल्यू इस रीजन में E2 है। चूँकि इस राइट सरफेस से जितना लाइंस निकल रहा है वो सब का सब इस कंडक्टिंग सरफेस पे टर्मिनेट हो रहा है, तो क्लियर है कि इस सरफेस पे charge की वैल्यू वो इक्वल होगा और अपोजिट होगा, मतलब इस सरफेस पे minus Q two charge develop होगा, ठीक है। उसी तरह से चूँकि इस सरफेस से जितने लाइंस ओरिजिनेट हो रहा है वो सब इस सरफेस पे टर्मिनेट होगा, तो क्लियर है कि इस ये दोनों सरफेस पे इक्वल एंड अपोजिट charge होगा। इस पे हमने Q1 माना है तो इस पे माइनस क्यू वन होगा। ये हम कह रहे हैं इस बेसिस पे कि Q जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा नंबर ऑफ लाइंस के। इस रीजन में भी electric field यूनिफॉर्म होगा और मान लेते हैं कि electric field strength की वैल्यू इस रीजन में E1 है। इस दोनों सिचुएशन में electric field pattern different है पर इंड्यूस्ड charge की वैल्यू सेम है। तो हमें फाइंड करना है इंड्यूस्ड charge की वैल्यू, ठीक है। तो हम इंड्यूस्ड charge की वैल्यू इस केस में ना फाइंड करके हम इस केस में फाइंड कर लेते हैं। इस केस में हम इंड्यूस्ड charge Q1 और Q2 की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। ध्यान से सुनिएगा, ये दोनों प्लेट अर्थ किया गया है तो दोनों की पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होगा। हम मान लेते हैं कि ये सरफेस, ये जो कंडक्टिंग सरफेस जो हमने इमेजिन किया है उसकी पोटेंशियल वी थ्री है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं V one minus V two बराबर जीरो होगा, मतलब V one minus V two बराबर जीरो, तो हम ये we one इसको लिख सकते हैं V one minus V three plus V three minus V two is equal to zero. देखिए ये वी थ्री वी थ्री कट गया, कोई अंतर नहीं पड़ेगा एक्सप्रेशन पे। अब आप देखिए ध्यान से, हमें फाइंड करना है V one minus V three और मुझे पता है कि electric field lines जो है वो इस सरफेस से इस तरफ जा रहा है, तो हमें पता है कि electric field lines high potential से लो पोटेंशियल की तरफ जाता है, तो ये पोटेंशियल हाई होगा, ये पोटेंशियल लो होगा। ये V one minus V three की जो वैल्यू होगा वो निगेटिव होगा, तो हमने माइनस लिया है। ये electric field strength E one है, ये दोनों सरफेस के बीच का गैप ये हमारा D by two plus alpha है, प्लस V three minus V two, यहाँ से लाइंस निकल रहा है, ओरिजिनेट हो रहा है, इस पर टर्मिनेट हो रहा है, तो ये क्लियर है कि ये हाई पोटेंशियल होगा, ये लो पोटेंशियल है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा V three minus V two की वैल्यू पॉजिटिव होगा और क्लियर है कि इसकी वैल्यू ई टू इंटू ये दोनों सरफेस के बीच का गैप, तो यहाँ दिया हुआ है D by two minus alpha, तो यहाँ D by two minus alpha हो गया, ठीक है। ई वन की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो अगर electric field की वैल्यू अगर इस रीजन में फाइंड करना चाहते हैं तो यहाँ लोकल charge डेंसिटी देखिए, ये sigma, sigma one by epsilon naught, sigma one की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। इस सरफेस पे charge क्यू वन है और मान लेते हैं सरफेस एरिया कैपिटल ए है, तो सिग्मा का वैल्यू हमारा हो जाएगा Q one by A, epsilon naught से डिवाइड कर दिए तो electric field की वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। सिग्मा की वैल्यू हो गया ये Q one by A, epsilon naught से डिवाइड कर दिया और दोनों के बीच का distance D by two plus alpha, ठीक है, प्लस ई टू की वैल्यू उसी तरह से आप फाइंड कर सकते हैं। E two is equal to sir यहाँ का सर, सरफेस charge डेंसिटी, तो यहाँ का सरफेस charge डेंसिटी फाइंड करने के लिए क्यू टू charge हो गया और एरिया से डिवाइड कर दिए तो ये हो गया हमारा क्यू टू बटा ए और ये इप्सिलॉन नॉट से डिवाइड कर दिए तो ये हो गया ई टू और ये distance D by two minus alpha, तो ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया। और हमें पता है कि Q one plus Q two is equal to Q माना है, तो यहाँ से Q one plus Q two is equal to Q, ये दूसरा इक्वेशन हुआ और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम क्यू वन और क्यू टू की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो इस इक्वेशन में यहाँ से क्यू टू को एलिमिनेट कर देते हैं, तो Q two is equal to Q minus Q one, यहाँ वैल्यू पुट कर देते हैं, तो यहाँ क्यू वन की वैल्यू आ गया Q into D by two minus alpha बटा डी, और फिर इस यहाँ से क्यू वन की वैल्यू, क्यू वन की वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं और क्यू टू की वैल्यू यहाँ मिल जाएगा। तो Q two is equal to Q minus Q one, Q minus Q one की वैल्यू यहाँ पुट कर दिए तो यहाँ से Q two is equal to आया क्यू बाई डी आ गया into D by two plus alpha. तो इस तरह से हम ये क्यू वन और क्यू टू की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। इस तरह से हमारा सोल्यूशन कंप्लीट हुआ। आप अधिक से अधिक इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। इसी तरह आप देखते रहें अपना पसंदीदा channel Sarvesh Vardhan. तब तक के लिए बाय बाय।